Hello friends, welcome to my YouTube channel, I am Arbaaz. तो आज हम लोग स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर सिक्स का introduction video. Chapter number six है Lines and Angles। इससे पहले के इंट्रोडक्शन वीडियो में हमने लाइन से रिलेटेड जितना भी बेसिक्स टर्म था, जितने भी इंपॉर्टेंट टर्म्स थे, उन सभी को हमने डिफाइन करा था। जैसे लाइन क्या होता है, लाइन सेगमेंट किसे कहते हैं, रे क्या होता है, पैरेलल लाइन क्या होता है, इन सभी का एकदम आसान तरीके से मैंने आपको डिफिनेशन दिया था और हर एक चीज़ को समझाया था। आज का हमारा जो इंट्रोडक्शन टॉपिक है वो सिर्फ और सिर्फ एंगल से रिलेटेड है कि एंगल किसे कहते हैं और टाइप्स ऑफ एंगल क्या है, यही चीज़ सीखने वाले हैं। तो आज का हमारा वीडियो होने वाला है इंट्रोडक्शन 6.1 का एंगल्स के बारे में, और ये सीख लेंगे तो 6.1 का इंट्रोडक्शन पार्ट फिनिश हो जाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं, सीखते हैं एंगल्स किसे कहते हैं। और ज़िंदगी से रिलेटेड मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं कि इतराओ ना ज़िंदगी से, इतराओ ना इस ज़िंदगी से, आज हंस रहे हो कल फना हो जाओगे, आज हंस रहे हो कल फना हो जाओगे। अरे मेहनत कर, अरे मेहनत कर, पहचान छोड़कर जाओगे। तो आ जाओ हम लोग स्टार्ट करते हैं, एंगल्स क्या है सीखते हैं। तो हमने एंगल का डिफिनेशन लिखा है, an angle is formed when two rays originate from common initial point. जब दो रेज, यहाँ पे देखो बहुत अच्छा बात लिखा हुआ है, when two raise, जब दो rays originate from common initial point. Common initial point कहने का मतलब एक ही पॉइंट से जब दो रेज कुछ इस तरह से निकलते हैं, एक रे ये दिख रहा होगा और एक रे ये दिख रहा होगा। आपको रे का डिफिनेशन मैंने इससे पहले के इंट्रोडक्शन वीडियो में बताया है कि रे वो होते हैं जिनका एक एंड पॉइंट होता है और दूसरे साइड ये एंडलेस होते हैं, एक एंड पॉइंट होता है दूसरे साइड एंडलेस होते हैं, उसे रे कहते हैं। तो ये और ये, ये दोनों रे का एक ही कॉमन पॉइंट है। देखो एक ही कॉमन इनिशियल मतलब स्टार्टिंग पॉइंट है ना, स्टार्टिंग जहां से ये शुरू हो रहा है। तो दो रे एक ही कॉमन इनिशियल पॉइंट से जब निकलते हैं तो इस तरह से हमारा एंगल का फॉर्मेशन हो रहा है। तो देखो ये भी आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, ये हमारा एंगल का फॉर्मेशन हुआ है। किसका फॉर्मेशन हुआ है? एंगल। अब एंगल जो होता है ना सर, हमारे पास दो तरह के एंगल होते हैं। देखिए तो मैंने आपको बताया एंगल वो होते हैं जिनका एक ही कॉमन इनिशियल पॉइंट होता है। जब दो रे एक ही कॉमन इनिशियल पॉइंट से निकलते हो तो हमारा एंगल का फॉर्मेशन होता है। अब देखिए एंगल दो तरह के हैं, एक देखो यहाँ पे ये आपका एक एंगल दिख रहा है, एक आपका ये, बाहर आपका एंगल है। तो एंगल दो तरह का होता है, ये भी आपका एक एंगल है क्योंकि ये दो रे, रे से ही बना है, है ना। तो रे, रे के बाहर जो दिख रहा है साइड वाला, ये आपका जो दिख रहा है ये आपका एक्सटीरियर पार्ट है, तो इसलिए इस पार्ट को हम लोग कहेंगे एक्सटीरियर एंगल। और ये इस रे के अंदर में बिटवीन में जो वाला पार्ट है, जैसे कि मैं इस पार्ट को कहता हूँ, ये पूरा पार्ट हमारा इंटीरियर एंगल है। I hope ये समझ में आया होगा कि एंगल कितने तरह का होता है। तो दो तरह का, फर्स्ट आपका इंटीरियर एंगल और सेकेंड हमारा होता है एक्सटीरियर एंगल। अब हम लोग सीखते हैं कि एंगल को रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, कैसे पहचानेंगे। जैसे मैं इस रे का नाम देता हूँ, ये है हमारा ए, ठीक है, ये हमारा बी, इसका नाम जहाँ पे कॉमन पॉइंट है उसको मैं लिखता हूँ ओ। तो देखो, देखो हम लोग एंगल को कुछ इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। इसका मतलब हो गया एंगल, ठीक है। अगर एंगल का नेमिंग लिखें तो लिख सकते हैं ए ओ बी। हमको बीच वाले को बताना तो बीच वालों को हमेशा बीच में ही रखेंगे, तो ए ओ बी। एक बच्चे ने पूछा क्या इसको हम लोग ऐसे नहीं लिख सकते हैं, बी ओ ए? बिल्कुल आप लिख सकते हैं बी ओ ए, ये भी आपका सही है, ठीक है। एक और, या तो आप ऐसे भी लिख सकते हो, यही बीच में आपका ओ ही है ना, एंगल ओ डायरेक्ट लिख सकते हो। ये तीन देखो, तीन में बीच में क्या क्या आ रहा है, सब में ओ आ रहा है, मतलब आप ओ एंगल की बात कर रहे हो, इस एंगल की बात कर रहे हो। तो एंगल को रिप्रेजेंट करने का तरीका ये है। एक इंपॉर्टेंट बात आपको ये सीखना है, ये जो कॉमन इनिशियल पॉइंट है इसको हम लोग यहाँ पे कॉमन इनिशियल नहीं बल्कि हम लोग इसको वर्टेक्स के नाम से जानेंगे। इसको क्या कहेंगे सर? वर्टेक्स। एक बात और, ये हमारा रे था और ये भी हमारा रे था, लेकिन जब दोनों रे मिलकर के एंगल बना देते हैं, सुनना क्या बोला, जब दोनों रे मिलकर के एंगल का फॉर्मेशन कर देते हैं तो इसको अब रे ना कहकर हम लोग इसे आर्म कहते हैं। क्या कहते हैं? आर्म। तो ये हमारा आर्म है, ये भी आर्म हो गया और इसे क्या कहेंगे? वर्टेक्स। तो चलिए मैं इसको राइट कर देता हूं। तो उसी चीज को मैंने राइट कर दिया, the ray making an angle. जब रे एंगल को बनाते हैं तो इसे रे ना कहकर बल्कि क्या कहते हैं? Arm. The ray making an angle are called arm. The common initial point, इस कॉमन इनिशियल पॉइंट को क्या कहते हैं? आर कॉल्ड वर्टेक्स, इसे वर्टेक्स कहते हैं। तो चलिए आपको मैं चलिए मैं आपको अब समझाता हूँ टाइप्स ऑफ एंगल। एंगल के बारे तो समझ गए हो, अब हम लोग सीखेंगे टाइप्स ऑफ एंगल। एक छोटा सा बात पहले ये सीख ले आप। देखिए यहाँ पे ये जो एंगल दिख रहा है अंदर वाला पार्ट, इस इनर वाले पोर्शन को कहते हैं हम लोग इंटीरियर एंगल, जो कि मैंने ऊपर बताया था, ये यहाँ पे बना के बता दे रहा हूँ। और यहाँ पे दो रे के बाहर में जो एंगल दिख रहा है ये वाला, इस एंगल को कहते हैं हम लोग एक्सटीरियर एंगल, ठीक है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग टाइप्स ऑफ एंगल।
तो सबसे पहले हम लोग सीखेंगे टाइप्स ऑफ एंगल में एक्यूट एंगल किसे कहते हैं। उससे पहले आप ये देख लो, अभी यहाँ पे एक ही रे है, ठीक है, एक ही रे है, यहाँ पे कोई एंगल नहीं बना है। एंगल जब नहीं बना है तो ये जो आपका कोई एंगल नहीं बना है, मतलब कोई एंगल नहीं, मतलब जीरो डिग्री का एंगल है, ठीक है। अब मैं एक एंगल, एक और रे ले रहा हूँ और इस रे को एकदम स्ट्रेट नाइन्टी डिग्री पे यहाँ पे रख रहा हूँ, ठीक है। ये 90 डिग्री पे एकदम 90 डिग्री का एंगल बना रहा है। तो यहाँ पे जो हमारा एंगल बन रहा है ये 90 डिग्री है, है ना, ये 90 डिग्री है, ये 0 डिग्री है, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया होगा। अब ये देखो, हम लोग एक्यूट एंगल किसे कहते हैं, तो 0 डिग्री से ग्रेटर, 0 डिग्री से बड़ा पर 90 से छोटा। 90 से छोटा कहने का मतलब इससे एक डिग्री बस कम, एक डिग्री बस कम मतलब 89 डिग्री, ठीक है, 89 डिग्री, है ना। मतलब कि कह सकते हैं एक्यूट एंगल उसे कहते हैं 0 डिग्री से ग्रेटर, मतलब 1 डिग्री से ज़्यादा, मतलब 0 डिग्री से ग्रेटर, है ना, मतलब 1 डिग्री, और 90 से लेस, 0 डिग्री से ज़्यादा और 90 डिग्री से लेस के बीच में जितना सारा एंगल होगा उन सभी एंगल को एक्यूट एंगल कहेंगे। वही हमने राइट करा है, an angle which is less than 90 degree, वैसा एंगल जो 90 से कम होगा, 90 होना ही नहीं चाहिए, 90 से कम मतलब कि 89 तक का एंगल वो सारा एक्यूट एंगल होगा। 0 डिग्री हमारा एक्यूट एंगल नहीं है, 1 डिग्री एक्यूट एंगल है, 2 डिग्री एक्यूट एंगल, 3 डिग्री, ये सारा मतलब 1 डिग्री से लेकर 89 के बीच में जितना एंगल आएगा ना, 50 डिग्री, 70 डिग्री, ये सारा हमारा एक्यूट एंगल है। और इसी डिफिनेशन को मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ, ग्रेटर देन 0 डिग्री, 0 डिग्री से greater but less than 90 degree, लेकिन 90 डिग्री से कम के बीच का angle are called acute angle, इसे ही कहेंगे एक्यूट एंगल। जैसे मैं लिख सकता हूँ 2 डिग्री, ये भी हमारा एक्यूट एंगल है। जैसे लिख सकता हूँ 4 डिग्री, 10 डिग्री, है ना, 60 डिग्री, 70 डिग्री। आप पहचान सकते हो, आप देखिए कि 70 डिग्री हमारा एक्यूट एंगल है, बिल्कुल है। ये 80 डिग्री ये भी एक्यूट है, 85 डिग्री ये भी एक्यूट एंगल है, 89 डिग्री एक्यूट है, पर 90 डिग्री ये हमारा एक्यूट एंगल नहीं है। तो एग्जाम्पल भी आपको समझ में आ गया होगा एक्यूट एंगल का। तो मैंने आपके लिए फिगर बनाया, देखो ये जीरो से ग्रेटर है, 90 से कम है, एक्यूट एंगल है, है ना, जीरो से ग्रेटर है, 90 से कम है, एक्यूट एंगल है। उसी तरह ये भी एक्यूट एंगल है, दिख रहा होगा, ठीक है। अब एक्यूट एंगल का एकदम शॉर्ट फॉर्म में डिफाइन कैसे करोगे, देखो एक्यूट एंगल जीरो डिग्री से क्या है, ग्रेटर है। एक्यूट एंगल जो है जीरो से बड़ा, मतलब जि, जिस साइड मुंह खुला रहता है वो साइड क्या रहता है, बिग, और ये साइड क्या रहता है, लेस। तो देखो एक्यूट एंगल जीरो से ग्रेटर है पर 90 से लेस है, इसे ही क्या कहेंगे, एक्यूट एंगल। अब हम लोग चलिए सीखते हैं राइट एंगल किसे कहते हैं। सो चलो अब हम लोग सीखेंगे राइट एंगल क्या होता है। इससे पहले आपको बता दो, किसी भी चीज़ को हासिल करने के लिए आपके अंदर आत्मविश्वास होना चाहिए। इसलिए किसी ने बहुत अच्छा कहा है, जिसमें आत्मविश्वास है, जिसमें आत्मविश्वास है उसकी हार में भी जीत है, उसकी हार में भी जीत है। तो चलिए राइट एंगल को सीखते हैं। An angle which is exactly equal to 90 degree, मतलब वैसा एंगल, वैसा एंगल जिसे राइट एंगल कहेंगे। देखो राइट का मतलब क्या होता है, राइट का मतलब होता है 90 डिग्री, नाम में ही लिखा हुआ 90 degree. An angle which is exactly equal to 90 degree, वैसा एंगल जो एकदम 90 डिग्री के इक्वल हो, जो 90 के इक्वल हो उसे ही राइट एंगल कहते हैं। तो वही लिखा है, राइट एंगल जो हो एकदम 90 डिग्री ही होगा, ना ही 89 होगा ना ही 1 डिग्री, सिर्फ और सिर्फ 90 डिग्री होगा तो ही हम लोग राइट एंगल कह सकते हैं। और हम लोग 90 डिग्री को इंग्लिश में राइट कहते हैं, राइट मतलब हो गया 90 डिग्री, है ना। तो देखो यहाँ पे ये एंगल जो है एग्जैक्टली इक्वल टू 90 डिग्री है, तो ये हमारा राइट एंगल है। ये भी एग्जैक्टली 90 डिग्री के इक्वल, ये भी राइट एंगल है। ये भी देखो 90 के इक्वल है, है ना। जहाँ भी इस तरीके से बना रहेगा समझ जाना ये 90 डिग्री है, तो ये भी हमारा राइट एंगल है। अब चलिए हम लोग नेक्स्ट एंगल की बात करते हैं। तो हम लोग सीखेंगे ऑब्ट्यूज एंगल। देखो ऑब्ट्यूज एंगल किसे कहते हैं, an angle, an obtuse angle which are more than 90 degree, वैसा एंगल जो 90 से क्या हो, ज़्यादा हो। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था, देखो ये एग्जैक्टली 90 है, तो देखो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये 90 डिग्री, 90 डिग्री से क्या हो, ज़्यादा हो, 90 से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है, 90 से ज़्यादा एंड लेस देन 180, पर 180 से क्या होना चाहिए, कम। अब 180 डिग्री एंगल देखो कैसे होता है, एक रे ये है, एक रे ये है। अगर ये हाफ सर्कल का एंगल बनाता तो ये हाफ सर्कल का जो एंगल दिख रहा है ये पूरा आपका हाफ सर्कल 180 डिग्री का है, है ना। अब यहाँ से देखो, अगर मैं इधर आगे इधर खींचूं अगर इसको ऐसे, ठीक है, तो देखो ये वाला सर आपका 180 डिग्री का एंगल है। अगर यहाँ से पूरा हाफ सर्कल बनेगा तो 180 डिग्री का एंगल होगा। तो ऑब्ट्यूज एंगल कहता है कि मोर देन 90 डिग्री, 90 डिग्री से देखो ज़्यादा है, ये वाला जो एंगल दिख रहा है रेड से जो मैंने बनाया है 90 डिग्री से ये 90 से क्या है, ज़्यादा है, और 180 से क्या होना चाहिए, लेस, लेकिन 180 से क्या है, कम है। तो इस एंगल को, इस पूरे एंगल को हम लोग क्या कह सकते हैं, ऑब्ट्यूज एंगल, ऑब्ट्यूज एंगल कहेंगे। अगर इतना लंबा आप डिफिनेशन ना लिखो, शॉर्ट फॉर्म में कैसे कहोगे, ऑब्ट्यूज एंगल उसे कहेंगे जो 90 डिग्री से क्या हो, ग्रेटर हो, देखो ग्रेटर हो बट लेस देन, लेकिन 180 से क्या हो, कम हो, उसे क्या कहेंगे, ऑब्ट्यूज एंगल कहेंगे। तो यहाँ पे जो हमारा है A O B, angle A O B, ये जो एंगल ये हमारा ऑब्ट्यूज एंगल है।
तो यहाँ पे आपको दिखता होगा ये जो एंगल है ना सर, ये एंगल आपका ऑब्ट्यूज एंगल देखो 90 से ग्रेटर है और 180 से क्या है, लेस है। 90 से ग्रेटर और 180 से लेस, तो ये जो एंगल बन रहा है आपका ये ऑब्ट्यूज एंगल है। तो ऑब्ट्यूज एंगल आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। अब चलिए हम लोग नेक्स्ट एंगल सीखते हैं। अब हम लोग सीखेंगे ये स्ट्रेट एंगल क्या होता है। तो स्ट्रेट एंगल बिल्कुल आसान है, an angle which is exactly equal to 180 degree, वैसा एंगल जो 180 डिग्री के इक्वल हो। जैसे कि एक रे ये दिख रहा होगा ब्लू से और एक रे जो रेड से दिख रहा होगा, जब ये दोनों एकदम स्ट्रेट सीधी लाइन बनाते हैं तो जो आपका हाफ सर्कल एक बनता है, ये हाफ सर्कल आपका 180 डिग्री का एंगल होता है, है ना। तो स्ट्रेट एंगल किसे कहते हैं, जो एग्जैक्टली एंगल मतलब स्ट्रेट एंगल एग्जैक्टली किसके इक्वल होगा, 180 डिग्री के, तो उसे कहेंगे स्ट्रेट एंगल। अब हम लोग नेक्स्ट सीखते हैं रिफ्लेक्स एंगल के बारे। हम लोग प्यारा सा सीखेंगे रिफ्लेक्स, रिफ्लेक्स एंगल। ये रिफ्लेक्स एंगल क्या होता है समझो, उससे पहले मैं आपको 360 डिग्री एंगल समझाता हूँ। ये आपका एग्जैक्टली एकदम यहाँ से यहाँ से जो हाफ सर्कल बन रहा है ये 180 डिग्री का एंगल होता है। यहाँ से यहाँ भी हाफ सर्कल बनाएंगे तो ये भी 180 होगा, और 180 और 180 दोनों को ऐड करेंगे तो पूरा जो पूरा जो सर्कल है, एक सर्कल जो होता है वो 360 डिग्री का एंगल होता है, क्योंकि 180 और 180 360 होगा, है ना। तो पूरा एक सर्कल जो होता है वो 360 डिग्री का एंगल होता है। तो रिफ्लेक्स एंगल किसे कहते हैं, चलिए वो उसका डेफिनेशन देखते हैं। और reflex angle which is more than 180, वैसा एंगल जो 180 से क्या हो, मोर हो, ज़्यादा हो, एंड लेस देन 360, पर वो 360 से क्या हो, कम हो। 180 से ज़्यादा, 360 से कम, 180 से ज़्यादा, 360 से कम, उस तरह के एंगल को रिफ्लेक्स एंगल कहते हैं। तो वही मैंने लिखा 180 से ज़्यादा और 360 से कम, उसे क्या कहेंगे, रिफ्लेक्स एंगल। इसे डब्बा में फूल पत्ती के साथ सजा के बता दिया। जैसे कि ये जो एंगल है बाहर में जो दिख रहा होगा, ये एंगल आपका रिफ्लेक्स एंगल है। क्यों? क्योंकि देखो ये 180 ऐसे हाफ सर्कल 180 होता है, 180 से ज़्यादा है, और देखो अगर पूरा सर्कल बना देंगे 360 हो जाएगा, और 360 से ये क्या है, कम है, है ना। 180 ज़्यादा 360 से कम, इसके बीच में बनने वाला एंगल इसे क्या कहेंगे, रिफ्लेक्स एंगल। I hope ये समझ में आया होगा। जैसे कि आप कहोगे कि 190 डिग्री, तो 190 डिग्री ये आपका रिफ्लेक्स एंगल, क्योंकि 180 से ज़्यादा 360 से कम है। अगर आप कहोगे थ्री, आ, फिफ्टी नाइन डिग्री, ये आपका क्या है, ये आपका रिफ्लेक्स एंगल है, क्योंकि ये 360 से कम और 180 से ज़्यादा है, है ना। अब देखो एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है कि रिफ्लेक्स एंगल फाइंड करो। रिफ्लेक्स एंगल मतलब ये एंगल फाइंड करो। देखो कैसे फाइंड करने, एक क्वेश्चन के अकॉर्डिंग बताता हूँ। क्वेश्चन क्या कह रहा है यहाँ पे ये समझो। जैसे क्वेश्चन कह रहा है ना कि इसका मतलब ये जो एंगल है यहाँ पे 30 डिग्री दिया हुआ, मतलब ये अंदर वाला एंगल यहाँ से यहाँ 30 डिग्री ये गिवन है। अब कह रहा है ये रिफ्लेक्स एंगल मतलब ये बाहर जो है यही आप, आपका रिफ्लेक्स एंगल होता है ना, तो ये रिफ्लेक्स एंगल फाइंड करो। तो रिफ्लेक्स एंगल इक्वल टू होता है 360 माइनस जो एंगल जो दिया हुआ था वो, तो 360 डिग्री में से जो एंगल गिवन है मतलब कि 30 डिग्री, इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 360 में 30 डिग्री सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हो जाएगा 330 डिग्री। तो ये जो आपका है ये रिफ्लेक्स एंगल है, ये आंसर हो गया। और आपको पता है रिफ्लेक्स एंगल 360 से कम, देखो 330 360 से कम है और 180 से ज़्यादा है। तो इस तरह से आप रिफ्लेक्स एंगल फाइंड कर सकते हो। ये आपका यहाँ पे वीवीआई पोर्शन था, इंपॉर्टेंट था। अब हम लोग सीखेंगे एक इंपॉर्टेंट कंप्लीट एंगल। ये क्या होता है? An angle which is exactly equal to 360। वैसा एंगल जो एकदम एग्जैक्टली 360 डिग्री का हो उसे कंप्लीट एंगल कहते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पे एक आर्म दिखता होगा और एक आर्म देखो क्या कर रहा है, एक आर्म कहीं इधर होता था, है ना, इधर या इधर कहीं भी होता था, तो एक और आर्म इसी के ऊपर ओवरलैप कर गया, मतलब घूम कर आया और इसी के ऊपर ओवरलैप कर गया, मतलब इस तरीके से घूम कर आया और इसी पे ओवरलैप हो गया। तो इस तरीके से एक जो कंप्लीट एंगल बना, एक राउंड सर्कल जो बना, इसी को कहेंगे, ये पूरा एग्जैक्टली 360 डिग्री के इक्वल है, तो इसे ही कहेंगे complete angle. An angle which is exactly equal to 360, तो उसे ही क्या कहेंगे, कंप्लीट एंगल। I hope समझ में आया होगा। अब चलिए हम लोग सीखेंगे कंप्लीमेंट्री एंगल और सप्लीमेंट्री एंगल क्या होता है इनके बारे में, जो कि इंपॉर्टेंट है और ये सब आपको एक्सरसाइज के क्वेश्चन बनाने में हेल्प करेंगे। देखो कंप्लीमेंट्री एंगल किसे कहेंगे? When the sum of the measure of two angle, sum का मतलब होता है add, when the sum of the measure, measure का मतलब जैसे कि 30 डिग्री 60 डिग्री, ये 60 डिग्री एक मेजर है, 30 डिग्री एक मेजर है। जब दो एंगल का सम, जब दो एंगल का मेजर, मतलब दो एंगल को आपस में सम करने पे इज 90 डिग्री, अगर दो एंगल को ऐड करने पे 90 के इक्वल आता हो तो the angle is called complementary angle. When the sum of the measure of two angle is 90 degree, the angle is called complementary angle. अगर दो एंगल को आपस में ऐड करने पे, सम करने पे 90 डिग्री के इक्वल आता हो तो उस कंडीशन में उन दोनों एंगल को कंप्लीमेंट्री एंगल कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक 30 डिग्री है, एक 60 डिग्री है, क्या इन दोनों को कंप्लीमेंट्री एंगल कहेंगे? कंप्लीमेंट्री होने के लिए दो एंगल आपको कंपलसरी है कि चाहिए। जैसे कि 30 डिग्री और 60 डिग्री, इन दोनों को सम कर रहे हैं और 60 और 30 क्या होता है, 90 डिग्री, मतलब कि ये दोनों एंगल क्या है, कंप्लीमेंट्री एंगल है। तो इस तरह से कहते हैं हम लोग 30 का कंप्लीमेंट्री 60 है और 60 का कंप्लीमेंट्री 30 ही है, है ना। एक और मैं बताता हूँ आपको, मैं ये पूछ रहा हूँ क्या ये दोनों आपका कंप्लीमेंट्री एंगल है? कंप्लीमेंट्री एंगल को आपस में ऐड करने पे अगर 90 की इक्वल आएगा तो कंप्लीमेंट्री होगा। चलो 50 में से 48 करते हैं तो 50 प्लस 40 आपका होता है 90 डिग्री, that means ये दोनों आपका कंप्लीमेंट्री एंगल है।
एक और मैं एग्जांपल लेता हूं, जैसे कि मैं कह रहा हूं, अच्छा बताओ आप 60 डिग्री और ये 20 डिग्री, क्या ये दोनों कंप्लीमेंट्री एंगल है? ऐड करके देखो, 60 प्लस 20 आ रहा है 80, तो 80 आ रहा है, 90 आना था, तो इस तरह हो नहीं रहा है, तो ये दोनों आपका कंप्लीमेंट्री एंगल नहीं है, ठीक है, 90 आता तो ही होता। जैसे मैं कह रहा हूं कि 50 डिग्री और एक्स है ना, क्या यहाँ पे आप 50 डिग्री का कंप्लीमेंट्री एंगल फाइंड कर सकते हो कि 50 का कंप्लीमेंट्री एंगल कौन होगा? तो कंप्लीमेंट्री एंगल जो होता है दो एंगल का सम, मतलब 50 और x का सम अगर 90 डिग्री होगा तो ही ना हम लोग कहेंगे इन दोनों को कंप्लीमेंट्री एंगल है। अब 50 यहाँ प्लस में उस साइड जाएगा तो माइनस में, तो x equal to ninety minus fifty, तो x equal to आपका हो गया 40 डिग्री, है ना, 90 में से 50 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 40 आया, तो x हमारा हो गया 40 डिग्री, तो 50 का कंप्लीमेंट्री एंगल क्या हो गया 40, ये हमने फाइंड कर लिया। जब भी आपको कंप्लीमेंट्री फाइंड करना होगा तो इस तरीके से फाइंड करेंगे। I hope complementary आपको, कंप्लीमेंट्री एंगल आपको अच्छे समझ में आया होगा। अब हम लोग लास्ट सप्लीमेंट्री एंगल सीखते हैं। अगर कंप्लीमेंट्री एंगल समझ में आया होगा तो सप्लीमेंट्री बिल्कुल आसान है। सप्लीमेंट्री एंगल कहता है when the sum of two angle, जब दो एंगल का सम 180 की इक्वल होगा the angle is called supplementary angle, तो हम लोग कहेंगे उसे सप्लीमेंट्री एंगल। चेक करते हैं क्या इस एंगल मतलब ये एंगल और ये एंगल दोनों का सम 180 आता है। अगर ऐसा होगा 180 आएगा तो ये दोनों एंगल सप्लीमेंट्री एंगल है। चेक करते हैं, 40 को ऐड करेंगे 140 के साथ में, चलो यहाँ पे 0 में 0 तो 0, 4 में 4 ऐड करेंगे तो 8 1, तो हमारा 180 डिग्री आया। डेट में से ये दोनों हमारा क्या है, सप्लीमेंट्री एंगल है, ठीक है। एक क्वेश्चन आपके लिए है, आप ये बनाकर दिखाएं। चलो मैं ही बनाता हूँ। कह रहा है question find 70 degree of supplementary angle. 70 का सप्लीमेंट्री एंगल आप बताओ, मतलब कि 70 डिग्री के साथ एक और एंगल कौन सा होगा जिसको ऐड करने पे 180 की इक्वल आएगा। तो आपको पता है दो एंगल का सम, मान लेता हूँ एक एंगल जो और है इसका साथी है ना, जिस दो एंगल का सम 180 होगा वो ये हमको पता नहीं था तो इसको एक्स मैंने लेट कर लिया। तो कह रहा है सप्लीमेंट्री एंगल दो एंगल का सम, एक एंगल यहाँ पे 70 डिग्री गिवन है, एक एंगल हमने एक्स लेट किया, दो एंगल का सम अगर 180 डिग्री होगा तो उसे ही कहेंगे सप्लीमेंट्री एंगल। अब एक्स यहीं पे, ये प्लस में साइड माइनस में, तो 180 माइनस 70, तो x equal to 180 में से 70 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो होगा यहाँ पे आपका, अ, 110 डिग्री, है ना। देखो 0 में 0 तो 0, 8 में 7 तो 1 और 1, मतलब 110 डिग्री। कहने का मतलब 70 डिग्री का सप्लीमेंट्री एंगल है 110, और यही दो एंगल को आपस में ऐड करने पे ऐड करो तो 180 के इक्वल आएगा। That means ये दोनों आपस में क्या है, सप्लीमेंट्री एंगल है। तो इस तरह से सप्लीमेंट्री एंगल फाइंड कर सकते हो। अब हमारा इंपॉर्टेंट टर्म है एडजेसेंट एंगल। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये सबको अच्छे से समझ में नहीं आता, आपको गारंटी देता हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो अच्छे से बस वीडियो को आप देखिएगा, आपको पूरा अच्छे से समझ में आएगा एडजेसेंट एंगल क्या है। देखो एडजेसेंट एंगल किसे कहते हैं, two angle are adjacent angle. Adjacent का सबसे पहले मीनिंग क्या होता है, तो एडजेसेंट का मतलब होता है बगल वाला, ठीक है, बगल वाला। जैसे कि यहाँ पे तीन लोग हैं, एक ये है, एक ये है, है ना, एक ये है। तो इसके बगल में ये है, इसके बगल में ये है, तो इसके अगल बगल, अगल बगल, बगल वाले को क्या कहते हैं, एडजेसेंट। तो दो angle, two angle are adjacent, दो एंगल को एडजेसेंट एंगल कहते हैं। When they है, कब एडजेसेंट एंगल होने का कुछ कंडीशन होना चाहिए, कुछ रूल्स को फॉलो करना चाहिए। ऐसे ही नहीं किसी भी दो एंगल को एडजेसेंट एंगल नहीं कह देंगे सर। एडजेसेंट एंगल होने के लिए कुछ रूल को फॉलो करना चाहिए। जैसे यहाँ पे देखो, मैं इसका नाम लिखता हूँ, ये A B C common point, इसे कहते हैं ना कॉमन पॉइंट, इसको मैं लिखता हूँ ओ। सबसे पहला कंडीशन यहाँ पे मैं बताऊंगा आपको, उससे पहले मैं बता रहा हूँ एडजेसेंट एंगल क्या है। जैसे मैं कह रहा हूँ एंगल ये वन और ये एंगल टू, ये एंगल वन और एंगल टू एडजेसेंट एंगल है। एंगल वन और एंगल टू एडजेसेंट एंगल है कब, ये अब, अब इसका हम लोग यहाँ पे रूल देखेंगे, ये एंगल वन और एंगल टू एडजेसेंट एंगल कब होंगे। सबसे पहला कंडीशन कि इन दोनों एंगल का, इन दोनों एंगल का कॉमन वर्टेक्स होना चाहिए, कॉमन वर्टेक्स होना चाहिए, है ना। तो देखो इन दोनों एंगल वन एंगल टू इन सभी का कॉमन वर्टेक्स क्या है, ओ है। दूसरा, एंगल वन और एंगल टू को डिवाइड करने वाला एक कॉमन आर्म होना चाहिए। जैसे कि आपको दिख रहा होगा ये जो है ये ओबी लाइन, ये कॉमन आर्म है, ये एंगल वन के लिए भी ये कॉमन है, एंगल टू के लिए भी ये क्या है, एंगल यहाँ पे ओबी ये क्या है, कॉमन है। जैसे मैं अगर लिखूंगा ए ओ बी और मैं बोलूँगा सी ओ बी, तो इस एंगल टू में और एंगल वन दोनों में O B O B common आ रहा है, तो ये ओ बी जो है ये कॉमन आर्म है। तो पहला कंडीशन आपका होना चाहिए कि कॉमन वर्टेक्स होना चाहिए दोनों एंगल का, दोनों एंगल का कॉमन आर्म होना चाहिए, सेकेंड कंडीशन हो गया। थर्ड कंडीशन कहता है कॉमन आर्म के अपोजिट साइड में, अपोजिट साइड में नॉन कॉमन आर्म होना चाहिए, जो कॉमन नहीं है, है ना। तो कॉमन के ये साइड और ये साइड नॉन कॉमन आर्म होना चाहिए, तो ये आपका जो है ये नॉन कॉमन आर्म है। तो इस तरह से एंगल वन, and angle 2 आपका एडजेसेंट एंगल है। एडजेसेंट एंगल क्यों है, इसका तीन कंडीशन होना चाहिए। फर्स्ट कंडीशन, एंगल 1 और एंगल 2 अगर एडजेसेंट एंगल है तो इन दोनों का कॉमन वर्टेक्स होना चाहिए, जो कि है फर्स्ट कंडीशन। सेकंड, दोनों एंगल का कॉमन आर्म होना चाहिए, तो एंगल 1 और एंगल 2 का कॉमन आर्म है। एंगल 1 और एंगल 2 का अपोजिट, मतलब ये साइड और ये साइड नॉन कॉमन आर्म होना चाहिए, तो ओ ए और ओ सी ये नॉन कॉमन है, है ना। तो तीनों कंडीशन फुलफिल किया, इस तरीके से एंगल 1 और एंगल 2 एडजेसेंट एंगल है, या फिर इसी को नेमिंग कर सकते ए ओ बी और एंगल बी ओ सी ये एडजेसेंट एंगल है। तो वही हमने राइट कर दिया है कि एडजेसेंट एंगल का तीन कंडीशन होना चाहिए कि एंगल 1 और एंगल 2, या इसी को कह सकते हैं ए ओ बी और बी ओ सी अगर एडजेसेंट एंगल होंगे तो सबसे पहला two angle are adjacent angle when they have first common vertex होना चाहिए, एंगल 1 एंगल 2 का कॉमन वर्टेक्स होना चाहिए। सेकंड कॉमन आर्म, आर्म का मतलब होता है साइड, ये साइड है ना भाई, साइड कॉमन आर्म होना चाहिए, है ना। एंगल 1 एंगल 2 का कॉमन आर्म है ओ बी, ठीक है। उसके बाद non common arm on either side of common arm, common arm के अगल बगल नॉन कॉमन आर्म होना चाहिए। इधर साइड मतलब वही हो गया कॉमन आर्म के अगल बगल, देखो ये नॉन कॉमन आर्म है, ये भी नॉन कॉमन आर्म है, तो इस प्रकार therefore angle A O B, A O B या फिर इसे को कह सकते हैं एंगल 1 एंड एंगल बी ओ सी या कह सकते हैं एंगल 2 आर एडजेसेंट एंगल। ये आपका क्या है, ये दोनों एडजेसेंट एंगल है। I hope आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। देखो लोग जो है ना बच्चे फ्यूचर के बारे में बहुत कुछ कहते हैं, लेकिन मैं आपको ये बात बताता हूँ वास्तव में भविष्य होता ही नहीं है, वास्तव में भविष्य होता ही नहीं है। अरे इसका निर्माण हमें खुद करना पड़ता है, इसका निर्माण हमें खुद करना पड़ता है तो ही भविष्य बनता है। अब हम लोग का एक इंपॉर्टेंट टर्म ये भी है, लीनियर पेयर क्या होता है। देखो two adjacent angle, two adjacent angle whose sum is 180 degree. अगर दो एडजेसेंट एंगल, जैसे कि मैं कह रहा हूँ ये और ये, ये कह रहा हूँ एंगल 1 है और ये एंगल 2 है। अगर दो, देखो एडजेसेंट एंगल, एंगल 1 और एंगल 2 एडजेसेंट एंगल है, क्योंकि यहाँ पे आपको ये जो है कॉमन आर्म कॉमन साइड है, और कॉमन साइड के अगल बगल है ना, इधर साइड में क्या है नॉन कॉमन आर्म है, ये भी नॉन कॉमन आर्म है, नॉन कॉमन आर्म है, ठीक है, और ये कॉमन वर्टेक्स है। तो एंगल 1 और एंगल 2 कॉमन, ये एंगल 1 और एंगल 2 एडजेसेंट एंगल है। तो दो एडजेसेंट एंगल जिसका sum, whose sum is 180 degree are called linear pair. लेकिन लीनियर पेयर होने के लिए एक खास बात ये होना चाहिए कि ये जो यहाँ पे नन, यहाँ पे नन कॉमन आर्म है, ये देखो यहाँ पे ये ऐसे ऐसे होता था ना, ये यहाँ पे जरूरी नहीं कि ये स्ट्रेट होना ही चाहिए, है ना। एडजेसेंट एंगल में ऐसा कुछ नहीं है कि ये यहाँ पे ये स्ट्रेट, यहाँ पे भी ऐसे भी हो सकता है। लेकिन लीनियर पेयर में क्या कहता है समझो कि एक एंगल ये एकदम स्ट्रेट लाइन होना ही चाहिए, एक सीधी लाइन होनी चाहिए, एक स्ट्रेट लाइन होना चाहिए, तो ही आपका लीनियर पेयर बनेगा, वरना लीनियर पेयर नहीं बनेगा। ठीक है, लीनियर पेयर के लिए एक स्ट्रेट लाइन होना ज़रूरी है, मैं बहुत इंपॉर्टेंट बात कह रहा हूँ। इस तरीके से आपका एंगल वन और एंगल टू एडजेसेंट होगा कब, अगर इन दोनों एडजेसेंट एंगल का सम 180 के इक्वल होगा तो इन दोनों एंगल को लीनियर पेयर कहेंगे। तो देखो एक्सियम यहाँ पे 6.2 इसी से रिलेटेड है, कहता क्या है, if the sum of two adjacent angle is 180 degree, अगर दो एडजेसेंट एंगल का सम अगर 180 डिग्री होगा then non common arm, ये आपका नॉन कॉमन आर्म है जैसे दिख रहा होगा, है ना, ये आपका नॉन कॉमन आर्म है और ये भी आपका नॉन कॉमन आर्म है। तो कह रहा है अगर दो एडजेसेंट एंगल का सम 180 डिग्री होगा then the non common, then non common arm of the angle form a line. तो ये नॉन कॉमन और ये भी नॉन कॉमन आर्म एक स्ट्रेट लाइन बनाएंगे। अभी मैं यही बता रहा था कि जब भी लीनियर पेयर होगा दोनों का सम 180 होगा तो ये non common arm straight line हो गई। जब ये स्ट्रेट लाइन बनेगा तो ही आपका लीनियर पेयर फॉलो करेगा। ठीक है, तो लीनियर पेयर किसे कहते हैं, टू एडजेसेंट एंगल का सम 180 होगा तो उसे कहते हैं लीनियर पेयर। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक्स यहाँ पे वैल्यू फाइंड करो, ये यहाँ से यहाँ एंगल 50 डिग्री पता है तो ये यहाँ से यहाँ कितना होगा ये फाइंड करना है। जैसे कि आपको पता है ये दोनों आपका लीनियर पेयर है, लीनियर पेयर दो एंगल का सम 180 हो तो उसे लीनियर पेयर कहते हैं। तो एक्स फाइंड करना तो लिख सकते हैं टू एंगल का सम मतलब एंगल एक्स और एंगल 50 डिग्री का सम 180 डिग्री होता है। कैसे, रीजन लिखना पड़ेगा लीनियर पेयर से। ठीक है, दोनों एंगल का सम, ये प्लस में उस साइड गया माइनस में, तो x equal to 180 minus fifty, तो x degree is equal to आपका हो जाएगा यहाँ पे 30, 130 डिग्री, तो x आपका हो गया 130 डिग्री। ठीक है, तो आप लीनियर पेयर से ये एंगल आप फाइंड कर लिए। तो इसी तरीके से हम लोग और भी क्वेश्चन एक्सरसाइज में फाइंड करेंगे। अब हम लोग का लास्ट टॉपिक है vertically opposite angle. Vertically opposite angle किसे कहते हैं समझते हैं इसको, है ना। अपोजिट, यहाँ पे अपोजिट का मतलब होता है कि उल्टा, मतलब वर्टिकली अपोजिट मतलब हो गया आमने सामने वाला एंगल, है ना, आमने सामने वाला एंगल। देखो कैसे, if two lines intersect each other, अगर दो लाइन, जैसे एक लाइन ए बी है, है ना, एक लाइन ये ए बी दिख रहा होगा और एक लाइन है सी डी, जैसे ये दिख रहा होगा, ये ए बी और C D, if two line intersect, if two line intersect मतलब होता है कट करना, if two line intersect each other, जब दो लाइन एक पॉइंट पे कट करती है, एक पॉइंट ओ पे कट करती है, then vertically opposite angle are equal. तो देखो यहाँ पे वर्टिकली अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं। तो देखो जब दो लाइन एक दूसरे को एक पॉइंट पे कट किए तो चार एंगल बना, एक एंगल ये एंगल वन, और angle two, angle three, angle four, चार एंगल बना। तो यहाँ पे वर्टिकली अपोजिट कौन है? तो वर्टिकली अपोजिट ये एंगल ये और ये एंगल, मतलब एंगल वन और एंगल थ्री वर्टिकली अपोजिट है। एंगल वन और एंगल थ्री वर्टिकली अपोजिट है। तो कहता है वर्टिकली अपोजिट एंगल, जब दो लाइन एक पॉइंट पे कट करता हो तो इस तरह से वर्टिकली अपोजिट एंगल आपस में क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो एंगल वन एंगल थ्री के इक्वल। अगर ये 60 डिग्री हो और यहाँ पे मैं पूछ रहा हूँ ये एक्स कितना होगा, तो ये भी 60 डिग्री ही होगा। तो ये x भी आपका 60 डिग्री होगा। क्यों? वर्टिकली अपोजिट एंगल से ये भी एंगल क्या हो जाएगा, इक्वल। तो यहाँ पे वर्टिकली अपोजिट एक ये एंगल और एक ये एंगल, ये इसका वर्टिकली अपोजिट है, एंगल टू एंगल फोर का वर्टिकली अपोजिट है और एंगल वन एंगल थ्री का वर्टिकली अपोजिट एंगल है। और vertically opposite angle always equal होते हैं। जैसे कि इसका वर्टिकली अपोजिट एंगल ये है और इसका वर्टिकली अपोजिट एंगल ये है। तो देख लो यहाँ पे एंगल वन एंगल थ्री के इक्वल है, एंगल टू एंगल फोर के इक्वल है। कैसे इक्वल है? वर्टिकली अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं। ये वन और ये आपका है थ्री, तो वन और थ्री वर्टिकली अपोजिट से इक्वल है और ये two angle two angle four vertically opposite angle से इक्वल।